दोस्तों अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें तो कि हम लागते रहते हैं नहीं बिजनिस आइडियाज और नहीं जनकारी केवाल आपके लिए लागत में कोई बिजन्स लूप करने का सोच रहे है तो आप विजन्स कर सकते हैं लोटेप की डिमांड और नजर डाली जाए तो इसकी मांग बजार में काफी अच्छी कास्री है सेल्लो टेप एक ऐसी बस्तूर है जिसका इस्तमाल लगूर हर घर, दुकान और आफिस में किया जाता है इसलिए अगर सेल्लो टेप बनाने का बिजनेस कोई खोलता है तो उसे इसमें अच्छा खासा फायदा हो सकता है सेल्लो टेप का उप्योग हर इंडस्टी में किया जाता है चाहे वो प्रिंटिंग और पैकेजिंग इंडस्टी हो या फिर फार्मा चाहे वो फूल इंडस्टी हो या फिर फूल या सर्विसे या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि हर इंडस्ट्री के द्वारा इंटेप का यूज किया जाता है उनके प्रडक्स की पैकेजिंग के लिए इसके साफी साफ सेलो टेप का यूज गिप्ट के समान को पैक करने फूलों के गुल दस्टे को चिपकाने साधी दिवा और जन्लिन पे भी किया जाता है आपको दुले की गाड़ी सजानी हो या दुलहन के लिए मंड़ या फिर अलग अलग जगा जाला लगाने यह सारे काम आप सेलो टेप के बिना नहीं कर सकते हं इसके अलगा जिसली के तारों पर पही इसका उपियों काפी मात्रा में किये जाता है तो चलिए दोस्तों CHके कैसी सब्सक्राइब को बिज्टे की चाहिक आप चाले के साथ वैसे आप चाहान मसीन को घर की बिजली पर चला सकते हैं करें लिए इंदस्टी कीबात करें तो यह इंदस्टी काफी बड़ी बीओ इस टेप मेनिंफटर करने के मेन मशीन आती यह उसे कोटिंग कहते हैं और इसका मेन जो राव मेट्रियल होता है त्रांस्पेरेंट यो पीपी जो अलग-अलग माइक्रों जैसे 10 माइक्रों 12 माइक्रों इत्यादी में फ्लेक्सिबल पैकेजिंग कमपनियों द्वारा मैनिफेक्टर किया जाता है और वहीं बीओ टेप का रोल बनाने के लिए बीओ पीपी टेप कोटिंग मसीन द्वारा ब अपने ओडर के इनसाफ से काट मार्किट में स्टिल कर अच्छा मोना पाल कना सकते हैं। और हमें अपने बिजनेस के लिए ये रोव मतेल्स बाजार में 110 पर केजी अग larva 14-यो प्यादेर लोगल टाइप में खारीव सकते हैं। और नॉर्मली बजार में बिकने वाली एक बीओ की टेप में 50-65 मीटर के आत्मस टेप होता है और वहीं बजार में जो टेप बिकती है वो 10 या 12 माइक्रों की होती है यानि हमें ज्यादा GSM वाले बीओ की टेप खरिदने की भी ज़रत नहीं वैसे आपों बता दो हुगी ठिकने जितनी जादा होगी टेप की उसका प्राइस भी उतना ही जयादा होगा और दोस्तों हमें इस बिजनेस को शुरू करने के ये क्वल 2 मसीन की जरोस पड़े ही दोस्तों core cutting machine के जड़ी हम पेपर कोर के बड़े size को अपने tape के size में काट लेते हैं जैसे 1 इंच, 2 इंच या फिर 13 इंच हमें बस इस machine के साफ में पेपर कोर को लगा देना होता है और size set कर देना होता है और मसीन में कटर लगे होते हैं जिनके जरीए ये मसीन पेपर कोर के बड़े साइज से छोटे छोटे कोर काट देती है और इस मसीन के जरीए हम 50 mm से 13 mm के साइज में पेपर कोर को काट सकते हैं और ये पेपर कॉर आपको बजार में 25 से 30 रुपीज पर केजी के हिसाब से मिल जाएगा जिसे आप अपनी जोरोत के हिसाब से खरीब सकते हैं और वहीं दोस्तों मीनी वीविविपी की टेप कटिंग मशीन के दौारा पहले काटे हुए कॉर को से दियार करना है और मीटर फूरा होते ही मशीन रुख जाती है और आप त्यार टेप निकाल दुबारा से कोर से इड़ा सक्ते हैं जिससे आप अपनी जोरोत की हिसाफ से आउर्डर कर सकते हैं, पेपर कुर अदर करते हो यह ध्यान जोरोत है कि आपको पर को निचले स्टी में अपने कंपनी का नाम भी प्रिंट करवाना है या फिर आप जो पैकेजिंग बॉक्स करेंगे उसके भी आपको अपनी कमपनी का नाम प्रेंट करवाना है जिससे कि आपकी कमपनी का परचार कुदबखुद हो जाएगा दोस्तों पेपर कोर का स्टेंडर साइज एक हजार एमें यानि एक मीटर रहोता है और यह आपको आठ एमें दस एमें या फिर बारा एमें कितने से म अपके मती साथ का जो साइस हो उस साइस के साबसे केपर औो को ऊडर कर सकते हैं और वहीं आपको एक बोक्स में कितना क्या करोत देना है उससाबसे गयताइट आतके और दोसे थी सब्सक्राइब करें जो अलग अलग जगों को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको अब जो इस बुडियो में इसना ही जुट करता हूं कि अपनी बुडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर करना ना पूरियो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आडियेस पहुंचे सबसे पहले आपके पार